हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम एनालिसिस करेंगे nifty 50 का। यहाँ पे आपको 5 मिनट का टाइम फ्रेम दिखाई दे रहा है, इसका मतलब हम लॉजिक का डिस्कशन करने वाले हैं। सबसे पहले हम लॉजिक समझेंगे। आप लोगों को लॉजिक काफी पसंद आ रहे हैं। बैंक nifty का लॉजिक आपको प्रोवाइड करा दिया गया है, वीडियो अपलोड कर दी गई है, आप जाके देख सकते हैं। काफी कुछ बेहतरीन लर्निंग उसमें छिपी हुई है। यहाँ पे हम जल्दी से इंपॉर्टेंट लेवल मार्क करते हैं। पहला इंपॉर्टेंट लेवल हो गया ये, ये क्या हो गया? Previous Day Low. दूसरा इंपॉर्टेंट लेवल हो गया ये, ये क्या हो गया? Previous डे क्लोजिंग। तीसरा इंपॉर्टेंट लेवल हमारे लिए हो गया ये, ये, ये क्या हो गया? Previous Day High. ये चीज होगी। अब यहां पे जैसे कि बैंक nifty में था, लगभग लगभग आप देखेंगे Previous Day Low और प्रीवियस डे क्लोजिंग काफी नजदीक है। तो अगर हमें दोनों का ब्रेकडाउन मिलता है तो एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी बन सकती है। तो यहां पे आप देखो कैंडल ने पहली जो बियरिश कैंडल बनी उसने सपोर्ट ले लिया दोनों पे। अगर आप देखेंगे Previous Day Low पे ये सपोर्ट लेके बाउंस कर गई। फिर यहां पे जो सिचुएशन क्रिएट हुई, अगले वाली कैंडल ने अगर आप देखेंगे ब्रेकडाउन नहीं दिया है। हालांकि अगर आप देखेंगे इस वाली कैंडल का ब्रेकडाउन नहीं दिया है, लेकिन प्रीवियस डे क्लोजिंग का ब्रेकडाउन दे दिया प्लस Previous Day Low का ब्रेकडाउन दे दिया। इसका मतलब हमारी स्ट्रेटेजी एक्टिवेट हो गई। भाई अगर यहां पे हमारी Previous Day Low के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी एक्टिवेट हो गई, लेकिन जिस कैंडल ने ब्रेकडाउन दिया है उससे नीचे मार्केट जाना चाहिए, तभी वो स्ट्रेटेजी एक्टिवेट होगी। पर लेकिन यहां पे अभी ऐसा सिनेरियो नहीं बना, मार्केट उन कैंडल से नीचे नहीं गया। अब यहां पे एक बात और समझो काफी अच्छे तरीके से, अगर किसी ने यहां पे भी एंट्री ले ली होगी कोई बात नहीं, वो प्रॉफिट में रहा होगा, पूरा मोमेंटम कैप्चर किया होगा, स्टॉप लॉस उसका हिट भी नहीं हुआ होगा। लेकिन जो समझाने वाली बात है उसे समझ लो, वो काफी काम आएगी। वो है इस हैमर की। वहां पे मैंने क्या समझाया था, बैंक nifty में बन रहा था पिन बार बुलिश कैंडल, उसका लॉजिक मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। सेम ही लॉजिक हैमर का भी है। भाई यहां पे आपको हैमर बनता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन हमें बाइंग को अवॉइड करना है। क्यों अवॉइड करना है वो समझ लो, क्योंकि कुछ लोग आधी अधूरी नॉलेज रखते हैं कि भाई जैसे हैमर बन गया, एंट्री ले ली, यानी कि बाइंग कर लिया, स्टॉप लॉस हिट हो गया, लॉस हो गया, फिर हैमर बना, एंट्री ले ली, प्रॉफिट हो गया। तो यानी कि लॉजिक ही नहीं पता कि भाई कब एंट्री को अवॉइड करना है, कब एंट्री लेनी है। यहां पे अगर आप देखेंगे जो पहली कैंडल बन रही है उसका ब्रेकआउट नहीं मिल रहा हमें, तो इसका मतलब हैमर एक्टिवेट नहीं हुआ, स्ट्रेटेजी एक्टिवेट नहीं हुई, तो इसका मतलब एंट्री नहीं लेनी।
अब थोड़ा सा और एडवांस चलते हैं, क्योंकि जब हम लॉजिक समझ ही रहे हैं और यहाँ पे चीजें हमें दिखाई भी दे रही है तो थोड़ा सा एडवांस जाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ चीजें समझते हैं। मान के चलो आपको यहाँ पे हैमर एक्टिवेट हो गया, आपको यहाँ पे एंट्री साफ साफ दिखाई दे रही है कि एंट्री ले लो, हालाँकि मिली नहीं है। एक एग्जांपल लेते हैं, एज्यूम करते हैं आपको, यानी कि यहाँ पे हैमर पहले वाली कैंडल का, जो हैमर से पहली कैंडल बन रही है उसका ब्रेकआउट मिल गया, आपका हैमर एक्टिवेट हो गया, आपने एंट्री लेनी चाहिए कि नहीं? तब भी एंट्री नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे केस टू काम करेगा। भाई अगर इसकी लेवल का ब्रेकआउट मिल रहा है, हमारे लिए एंट्री बन रही है, तो उस पे क्या आया, अगले वाला रेजिस्टेंस कितनी दूर है हमें वो देखना है। अगर रेजिस्टेंस नजदीक है तो हम एंट्री नहीं लेंगे। और यहाँ पे एक नहीं दो दो रेजिस्टेंस नजदीक में बैठे हुए हैं। कौन सा रेजिस्टेंस? पहला रेजिस्टेंस है प्रीवियस डे क्लोजिंग का, यहाँ पे बैठा हुआ है। अगर मार्केट इसका भी ब्रेकआउट दे दिया तो जो दूसरा रेजिस्टेंस बैठा है वो ट्रेडिंग डे हाई का बैठा है, यहाँ पे बैठा है। हमारे लिए बेहतर बाइंग एंट्री कब बनती? जब मार्केट इसका ब्रेकआउट देता। किसका? ट्रेडिंग डे हाई का। और यहाँ पे कौन सी स्ट्रेटेजी एक्टिवेट हो जाती? ट्रेडिंग डे हाई के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटेजी आपके लिए एक्टिवेट हो जाती। समझ में आया सिनेरियो? समझ में आ गया? तो वो सिचुएशन नहीं हुई है, मैंने एडवांस चीजें कुछ आपके साथ डिस्कस कर दी। अगर ये सिनेरियो बनता, क्योंकि काफी लोगों को डाउट रहता है अगर ऐसा हो जाता तो क्या करते, तो मैंने पहले ही डिस्कस कर दिया कि कहाँ पे एक परफेक्ट एंट्री बनती। लेकिन एक गेम हो सकता था यहाँ पे, जैसे ही आपको प्रीवियस डे क्लोजिंग का ब्रेकआउट मिलता है तो आप स्कैल्पिंग कर सकते थे ट्रेडिंग डे हाई तक, इस मोमेंटम को कैप्चर कर सकते थे। समझ में आ गया पूरा सिनेरियो, अच्छे तरीके से क्लियर हो गया। तो एंट्री कहाँ पे बनी है हमारी, उस सिचुएशन को समझ लो। अब जैसे हमें इंपॉर्टेंट लेवल पता था, ये क्या था? प्रीवियस डे क्लोजिंग, ये क्या था हमारा? प्रीवियस डे लो, ये नया लेवल हमारे पास आ चुका है ट्रेडिंग डे हाई, साथ ही साथ ये भी नया लेवल हमारे पास आ चुका है ट्रेडिंग डे लो। आपको यहाँ पे ब्रेकडाउन मिला है ट्रेडिंग डे लो का, तो यहाँ पे कौन सी स्ट्रेटेजी एक्टिवेट हुई है? ट्रेडिंग डे लो के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी यहाँ पे एक्टिवेट हुई है। इसी के अकॉर्डिंग आपको अपनी एंट्री लेनी थी, स्टॉप लॉस लगाना था और अपना टारगेट डिसाइड करना था। क्लियर हो गया? कोई भी कंफ्यूजन नहीं है ना? अच्छे तरीके से समझ में आ गया। अब ये चीजें क्लियर होगी आपके। अब दोस्तों यहाँ पे आप इस पूरे मोमेंटम को ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करते हुए पकड़ सकते थे, लेकिन मैं सजेस्ट क्या करता आपको, क्योंकि मैं फिर से लिखूँगा 18,400, 18,200, 18,000। देखो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस कब काम आता है उस सिचुएशन को समझो। जैसे कि जब भी मैं आपके सामने ये जोन लिखता हूं, मैं आपको हमेशा एक बात कहता हूं, इस जोन में जाते ही अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर लो। पहली बात, अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं, जैसे कि यहां पे 18,200, यहां पे 18,200, पहला रूल क्या है कि इस जोन में जाते ही अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर लो। लेकिन हमें क्या दिखाई दे रहा है, यहां पे ब्रेकडाउन दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट यहीं पे साइडवेज हो जाता तो हम प्रॉफिट बुकिंग कर लेते, या अगर किसी ने नॉर्मल भी प्रॉफिट बुकिंग की होगी तब भी उसका बेहतरीन प्रॉफिट हो गया होगा। और जिस किसी ने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस वाले चैप्टर को पढ़ा है, how to catch big momentum को पढ़ा है, उस वाले चैप्टर को पढ़ा है, तो उसने इस पूरे मोमेंटम को पकड़ा होगा, क्योंकि अपने उसने अपना स्टॉप लॉस उठा के कहां पे रख दिया होगा, इस जोन पे रख दिया होगा। क्योंकि अगर रिवर्सल आया तो उसका स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, तब भी उसे इतना प्रॉफिट मिल जाएगा जहां से उसने एंट्री बनाई है। लेकिन यहां पे पूरे मोमेंटम को पकड़ते हुए बेहतरीन मोमेंटम उसने कैप्चर किया होगा। क्लियर हो गई सारी बातें, एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर है, समझ में आ रहा है, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है ना। तो कौन सी स्ट्रेटेजी ने हमारे लिए काम किया, ट्रेडिंग डे लो के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी ने काम किया। अगर आप इन स्ट्रेटेजीज को समझना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। अभी 10% का ऑफ कर दिया गया है, जो कि 10% का चला है। जो 25% का ऑफ चल रहा था वो खत्म कर दिया गया है। मैंने आपको बताया था वो जल्दी खत्म होने वाला है, तो फिलहाल 10% का ऑफ चल रहा है। ठीक है, अब हम यहां पे आते हैं। अब हम समझते हैं कल के दिन हमें किस तरीके से प्रिपरेशन करनी है। पहले नो ट्रेडिंग जोन को समझ लेते हैं। यहाँ पे आपको दो रेड लाइन दिखाई दे रही होगी। ऊपरले वाला लाइन की बात करेंगे 18,234। ये वाला जोन मैंने क्यों लिया, क्योंकि 18,200 हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल है, हमें इसका ब्रेकआउट चाहिए, साथ ही साथ इसके ऊपर प्राइस सस्टेन भी होना चाहिए, तभी हम बाइंग के सपने देख सकते हैं। उससे पहले हम बाइंग के सपने भी नहीं देख सकते अगर मार्केट 18,200 का ब्रेकआउट देके प्राइस ऊपर सस्टेन नहीं कर रहा है। तो इसलिए मैंने इस स्विंग को पकड़ लिया कि भाई इससे ऊपर निकलना चाहिए मार्केट, तभी हमारे लिए एक बेहतर सिनेरियो मार्केट में क्रिएट हो सकता है, नहीं तो आपको कोई भी मोमेंटम क्रिएट होता हुआ इतने अच्छे तरीके से नजर नहीं आएगा। नीचे आप देखेंगे 18,157 का दिखाई दे रहा है, ये सिचुएशन क्रिएट हो गई। अब जब तक मार्केट आपको इस जोन में दिखाई देगा आपको मार्केट को जस्ट ऑब्जर्व करना है, मगर आपको स्कैल्पिंग के बेहतरीन मौके मिल सकते हैं। जैसे कि अगर डे क्लोजिंग से मार्केट ऊपर चलता है तो इस लेवल तक यानी कि 18,234 तक आप स्कैल्पिंग कर सकते हैं। डे क्लोज से मार्केट नीचे चलता है तो आप इस लेवल तक 18,157 तक आप स्कैल्पिंग कर सकते हैं। इन मोमेंटम को आप पकड़ सकते हैं। यहां तक चीजें क्लियर हो गई। अब यहां पे एक एक सिचुएशन को और स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। अगर nifty 50 में एक पॉजिटिव मोमेंटम आता है, उस सिचुएशन पे आप क्या देखेंगे? उस सिचुएशन पे आपको देखना है, आपको 18,234 का ब्रेकआउट मिले।
तो अगर इसका ब्रेकआउट मिलके आपके लिए जो अगला रेजिस्टेंस बनेगा वो इस वाले जोन में बनेगा, यानी कि जहां पे आपको 16 की डे क्लोजिंग मिली है उस वाले जोन में आपको यहां पे रेजिस्टेंस बनता हुआ नजर आएगा। इसका ब्रेकआउट मिल गया, जो 17 का डे हाई है जो कि हमारे लिए कल Previous Day High के रूप में एक्ट करेगा, ये रेजिस्टेंस बनेगा। अगर इसका ब्रेकआउट मिल गया तो हमें Previous Day High के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटेजी एक्टिवेट होती नजर आएगी। फिर इस वाले जोन में आपको अगला रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। और ये वाला जोन कौन सा है? ये वाला वही जोन है जिसका हमने डिटेल में डिस्कशन किया था। याद होगा आपके कि ये एक पहले इसने रेजिस्टेंस के रूप में काम किया था, फिर इसने सपोर्ट के रूप में काम किया, इसका ब्रेकडाउन दिया। तो हम जानते हैं रेजिस्टेंस था, ब्रेकआउट मिला, सपोर्ट बन गया, ब्रेकडाउन मिला, फिर से रेजिस्टेंस बन गया। इस जोन में तो जाते ही जाते अपनी प्रॉफिट बुकिंग करनी है, फिर बाद में देखना है क्या प्राइस एक्शन यहां पे बन रहा है। वहीं पे बात करें अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर दिखाता है आपको नेगेटिव मोमेंटम, उस सिचुएशन में हम क्या करेंगे? उस सिचुएशन में 18,157 का ब्रेकडाउन होने देंगे। इस सिनेरियो में जो 17 का डे लो है ये आपके लिए सपोर्ट जोन बन जाएगा और हमारे लिए क्या है, Previous Day Low की तरह एक्ट करेगा कल। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो आपके लिए Previous Day Low के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी सीधे सीधे एक्टिवेट हो जाएगी और जो आपके लिए सपोर्ट जोन बनेगा वो एट्थ के डे लो पे बन जाएगा। इसका ब्रेकडाउन मिल गया, फिर फिफ्थ का डे लो आपके लिए अगला सपोर्ट जोन बन जाएगा। इसका भी ब्रेकडाउन मिल गया तो 18,000 नीचे आपके लिए सपोर्ट के रूप में एक्ट करेगा। फिर से मैं लेवल लिख देता हूं, 18,400, 18,200 और 18,000, इन तीनों लेवल पे हमारी खास नजर होनी चाहिए। कल के वीडियो में मैंने गैप अप ओपनिंग डिस्कस नहीं की थी, आज डिस्कस करेंगे ना। गैप डाउन ओपनिंग डिस्कस की थी कल की वीडियो में, आज डिस्कस करेंगे, क्योंकि आप लोगों ने कहा कि भाई डिस्कस की जाए इस सिनेरियो को। लंबी वीडियो से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि कल बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो गई थी, लॉजिक में काफ़ी ज़्यादा टाइम हमने लगा दिया था और काफ़ी कुछ समझने लायक चीज़ें भी थी कल की वीडियो में। उम्मीद है आप लोगों ने उसे मिस नहीं किया होगा nifty फिफ्टी वाली वीडियो को। कोई बात नहीं, यहाँ पे हम सारी चीज़ों का डिटेल में डिस्कशन कर लेते हैं। यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे अगर आपको गैप अप ओपनिंग मिलती है तो हम इस सिनेरियो पे ही फोकस करेंगे। 18,234 पे हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। अगर मार्केट इसी जोन के आसपास थोड़ा बहुत ऊपर नीचे है, सेम ही लेवल पे आपको गैप अप ओपनिंग दे रहा है और मार्केट ने बुलिश कैंडल बनाई, तो इस बुलिश कैंडल से जैसे ही मार्केट ऊपर जाएगा तो आप बाइंग अपॉर्चुनिटीज पे फोकस करेंगे। रेजिस्टेंस आपके लिए वही रहने वाले हैं जो मैंने आपके साथ डिस्कस की हुई। मगर ध्यान देने वाली बात यहां पे यह है कि अगर गैप अप ओपनिंग होके मार्केट ने बियरिश कैंडल बना दी, इस बियरिश कैंडल को हमें देखना है कि ये कितनी बड़ी बन रही है। अगर ये प्रीवियस डे क्लोजिंग तक ही बन गई, उस सिचुएशन पे हम एंट्री नहीं लेंगे, क्योंकि हो सकता है प्रीवियस डे क्लोजिंग आपके लिए सपोर्ट की तरह एक्ट करे। अगर ये कैंडल छोटी बनी, चलो बड़ी कैंडल अगर बन गई तो उस सिचुएशन में हम प्रीवियस डे क्लोजिंग के ब्रेकडाउन का इंतजार करेंगे, तब एंट्री लेंगे। मगर अगर ये कैंडल छोटी बनती है, छोटी बियरिश कैंडल बन जाती है और इस बियरिश कैंडल से मार्केट नीचे आता है तो आप एंट्री ले सकते हैं, लेकिन तब भी आपका जो सपोर्ट बनेगा वो प्रीवियस डे क्लोजिंग पे ही बनेगा और अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है तब आप नेक्स्ट प्लानिंग अपनी करेंगे। उसके बाद जो आपके सपोर्ट बनेंगे 18,157, इसका ब्रेकडाउन मिल गया, जो 17 का डे लो है ये आपके लिए अगले सपोर्ट के रूप में दिखाई देगा। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिल गया तो आपके लिए प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी एक्टिवेट हो जाएगी। सिचुएशन समझ में आ गई, पूरा सिनेरियो क्लियर हो गया। अब हम इसे उल्टा कर देते हैं। अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग मिली, उस सिचुएशन पे हम कहां फोकस रखेंगे? उस सिचुएशन पे हम फिर से 18,157 पे ही फोकस रखेंगे। अगर इसी के आसपास हमें गैप डाउन ओपनिंग मिलती है तो उस सिचुएशन पे अगर बियरिश कैंडल बन जाती है, फिर से वही देखेंगे हम, अगर बियरिश कैंडल ज्यादा बड़ी बन रही है, ये 17 के डे लो तक चली गई है, तो हम एंट्री नहीं लेंगे। हम इंतजार करेंगे कि मार्केट इस बियरिश कैंडल से नीचे भी जाए, प्लस हमें प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन भी दे, तभी एक एंट्री का सिनेरियो बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। मगर अगर ये बियरिश कैंडल छोटी बनी और उस कैंडल से नीचे आता है मार्केट, तो आप इसे एज ए सपोर्ट लेके एंट्री प्लान कर सकते हैं। लेकिन एक और सिनेरियो डिस्कस कर लेते हैं। गैप डाउन ओपनिंग देखिए बन गई है बुलिश कैंडल। अगर बुलिश कैंडल बन गई तो जो ये प्रीवियस डे क्लोजिंग है ये हमारे लिए रेजिस्टेंस के रूप में एक्ट करेगा। अगर कैंडल यहीं तक चली गई तो पहले इसका ब्रेकआउट होने देना, अगर कैंडल उससे पहले है तो आपके लिए ये वाला क्या जोन बन जाएगा, प्रीवियस डे क्लोजिंग वाला एक रेजिस्टेंस बन जाएगा। दूसरी बात और नोट करो, यहां पे 18,200 का लेवल भी है, तो हमें दोनों का ब्रेकआउट चाहिए, प्रीवियस डे क्लोजिंग का भी ब्रेकआउट चाहिए प्लस 18,200 का भी ब्रेकआउट चाहिए। सिनेरियो क्लियर हो गया। अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूं पिवट पॉइंट की तरफ। यहां पे आप देखेंगे अगर nifty फिफ्टी में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिलता है, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 18,223 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है, जो हमें दूसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 18,263 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है, जो हमें तीसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 18,327 पे आपको यहाँ पे तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। वहीं पे बात करें अगर nifty फिफ्टी में आपको एक नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिला, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 18,159 पे नजर आ रहा है।
अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिल गया जो हमें दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है, दूसरा सपोर्ट बताने से पहले मैं आपको बता दूं, आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें सेकंड सपोर्ट नजर आ रहा है 18,101 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है, जो हमें तीसरा सपोर्ट नजर आ रहा है, ये 18,030 पे आपको यहाँ पे तीसरा सपोर्ट देखने को मिल रहा है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, आपके लिए कितने हेल्पफुल है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करना, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.